हाय व्यूअर्स, Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे पकोड़े बनाने की एक नई रेसिपी। जी हाँ, आलू के, प्याज के, मिर्ची के पकोड़े तो आपने बहुत बनाए होंगे। आज हम बनाएंगे corn pakoda, यानी कि आज हम मक्काई के भजिए बनाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट भजिए बनकर तैयार होते हैं। इस बारिश के मौसम में इन गर्मा-गर्म पकौड़ों को आप अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। corn pakoda बनाने के लिए हमने 2 कप corn लिए हैं। देखिए, आप फ्रोज़न corn भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने फ्रेश corn लिए हैं, ये बिल्कुल कच्चे हैं। अब इसे मिक्सी जार में पीस लेंगे। देखिए, हमें इसे मिक्सी जार में दरदरा पीसना है, फाइन पेस्ट नहीं बनाएंगे इसका, थोड़ा दरदरा पीसेंगे। और हाँ, इसे पीसने के दौरान हमने बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया था। अब हम इसमें 2 मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे और ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया और 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च। 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और ऐड करेंगे 4 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर। देखिए, आप कॉर्नफ्लोर की जगह 4 tbsp मैदा भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे 4 tbsp बेसन। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून भर के लाल मिर्च पाउडर और ऐड करेंगे 1 टीस्पून नमक। हाफ टी स्पून जीरा पाउडर ऐड करेंगे और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, इस स्टेज पर अगर आपको घोल थोड़ा गाढ़ा लग रहा हो तो आप इसमें 2 से 3 टेबलस्पून जितना पानी ऐड कर सकते हैं। तो अब हम इसके पकोड़े बना लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें पकोड़े ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हमें इनको फ्राई करना है। एक बार में जितने पकोड़े पैन में आ जाते हैं उतने हम इसमें डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। इनकी साइड्स को चेंज करके दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इस तरह से जब पकौड़ों का कलर गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इनको तेल में से निकाल लेंगे। इसी तरह हमें बाकी के पकौड़ों को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेना है।
और फिर सर्व करेंगे इन गर्मा गर्म पकौड़ों को। तो खाने के लिए तैयार है corn pakoda, जिसे हम फ्राई की हुई हरी मिर्च के साथ सर्व करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और ऐसी आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। और हाँ, अगर आपने हमारी मानसून स्पेशल राजस्थानी मिर्ची वड़ा, क्रिस्पी और पफी आलू पकौड़ा और अहमदाबाद के स्पेशल दाल पकौड़ा की रेसिपी नहीं देखी तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।